Saudi Arabia आने से पहले ये वीडियो आप ज़रूर देख लें, आपको अलर्ट कर रहा हूं ताकि आपको कोई परेशानी ना हो। हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मैं हूं मोहम्मद अनवारुल्लाह और आप देख रहे हो SDrtube। Friends, आज की यह वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है उन लोगों के लिए जो हमारे भाई सऊदी अरबिया से इंडिया छुट्टी चले गए हैं, चाहे वो एक डोज लगवा करके गए हों या दो डोज लगवा करके गए हों, या जो हमारे भाई इंडिया से सऊदी अरबिया नए वीज़े पे आना चाह रहे हैं, तो ये वीडियो उन सभी लोगों के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि इस वीडियो में मैं उन लोगों को बताने वाला हूं कि क्या क्या वो डॉक्यूमेंट है जो इंडियन एयरपोर्ट पे पूछे जा रहे हैं, ताकि वो लोग इंडियन एयरपोर्ट पर वो डॉक्यूमेंट ले करके जाएं, ताकि उनको किसी तरह की दिक्कत का सामना ना करना पड़े। आज की ये वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूँ फ्रेंड्स, क्योंकि मेरा एक दोस्त जो कि मेरा बहुत ही खास है, करीबी है, वो इंडिया से सऊदी अरबिया का सफ़र करना चाह रहा था। दो दो बार उसको एयरपोर्ट से वापस कर दिया गया। उसकी क्या क्या परेशानी हुई, उस परेशानी को मद्देनज़र रखते हुए आप लोगों को वो इन्फॉर्मेशन मैं पहले शेयर कर देना चाह रहा हूं ताकि आपको वो दिक्कत ना हो। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को मैंने चार भाग में डिवाइड कर दिया है। पहला भाग वो है कि जो हमारे भाई सऊदी अरबिया में दोनों डोज लेकर के इंडिया चले गए हैं, अब वो सऊदी अरबिया रिटर्न आना चाहते हैं, तो उनके लिए क्या क्या डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड होंगे। नंबर 2 में जो हमारे भाई सिंगल डोज सऊदी अरबिया में लेकर के गए हैं, एक डोज इंडिया में लगवा ली है या इंडिया में कोई भी डोज नहीं लगवाई है, तो उनको आने के लिए क्या क्या डॉक्यूमेंट इंडियन एयरपोर्ट पे पूछे जा रहे हैं, क्या क्या डॉक्यूमेंट उनके लिए रिक्वायर्ड होगा, इस वीडियो में मैं पूरी डिटेल के साथ बताऊंगा। नंबर 3 वो है कि जो हमारे भाई नए वीज़े पे सऊदी अरबिया आ रहे हैं या जो हमारे भाई सऊदी अरबिया में कोई भी वैक्सीन नहीं लिए थे और वो छुट्टी चले गए थे, अब वो रिटर्न आना चाह रहे हैं, तो उनके लिए क्या क्या डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड होंगे। और नंबर चार में उसके बारे में बताऊंगा जो हमारे भाई बैतुल्लाह के लिए, उम्रे के लिए आना चाहते हैं, तो उनके लिए क्या क्या डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड होंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी अपील करूंगा कि इसी तरह की इन्फॉर्मेशन और इन्फॉर्मेटिव वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर वीडियो अच्छी लगे तो अपने फ्रेंड्स और दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि सभी को ये जानकारी पहुंच सके, और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक करें ताकि हमारी हौसला अफजाई हो सके। तो फ्रेंड्स, चलिए शुरू कर लेते हैं कि पहला नंबर नंबर 1, वो लोग जिन्होंने सऊदी अरबिया में दोनों डोज ली है, अब वो छुट्टी चले गए हैं, उनको रिटर्न आने के लिए क्या क्या डॉक्यूमेंट इंडियन एयरपोर्ट पे पूछे जा रहे हैं, वो डॉक्यूमेंट का इस बारे में हम जिक्र करेंगे। तो फ्रेंड, सबसे पहले आपका टिकट होना चाहिए। डायरेक्ट टिकट आप लें तो बहुत ही बेहतर, बहुत ही अच्छा है। आप डायरेक्ट टिकट ही लें, क्योंकि जो कनेक्टिंग फ़्लाइट है उसके लिए कभी कभी नियम तब्दील हो जा रहे हैं। अभी मैंने जिक्र किया था कि मेरा फ्रेंड जो दो दो बार इंडियन एयरपोर्ट से अपने घर चला गया था वापस, उसका यही दिक्कत हुआ था। पहली बार कि उसने अराइवल का रजिस्ट्रेशन फॉर्म नहीं भरा था और दूसरी बार जब उन्होंने टिकट लिया तो वो कनेक्टिंग फ़्लाइट का टिकट लिया था कुवैत होते हुए। उसके बारे में नियम चेंज हो गया कि कनेक्टिंग फ़्लाइट से आप नहीं आ सकते हैं, तो उनको फिर दूसरे दिन दोबारा एयरपोर्ट से वापस हो जाना पड़ा था। तो इसलिए फ्रेंड्स, आपको आगाह कर रहा हूं कि आप डायरेक्ट फ़्लाइट ही लेकर के आएँ, इसमें आपकी भलाई है, आपका नुकसान नहीं होगा। तो नंबर 1, आप टिकट ले लेंगे। उसके बाद में नंबर 2, आप अराइवल का रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिल कर लेंगे 72 घंटे पहले, उसकी एक कलर कापी अपने पास रख लेंगे। और नंबर 3, जो सबसे ज़रूरी है, सबसे इम्पॉर्टेंट है कि आपका सेहती से जो कोरोना का सर्टिफिकेट होता है वो डाउनलोड करके अपने मोबाइल में रख लें और एक कलर प्रिंट आउट भी अपने पास रख लें, क्योंकि दिल्ली एयरपोर्ट पर सेहती वाला ही पूछा जा रहा है और बकिया एयरपोर्ट पर इंडिया में कहीं कहीं जो तवक्कलना का हेल्थ पासपोर्ट है उससे भी एक्सेप्ट कर ले रहे हैं, लेकिन दिल्ली में जो ज़्यादा तरजीह दी जा रही है वो सेहती वाला जो सर्टिफिकेट है वहाँ से जो डाउनलोड होता है उसको ही वो लोग पूछ रहे हैं। नंबर 4, आपका कोरोना का टेस्ट होना चाहिए, उसकी भी एक कॉपी होनी चाहिए। बस यही 4 डॉक्यूमेंट हैं। इसके अलावा अगर ये 4 डॉक्यूमेंट अगर आपके पास हैं तो आपको इंशाल्लाह कोई दिक्कत नहीं होगी, आप डायरेक्ट सऊदी अरबिया का सफ़र कर पाएंगे और आपको यहाँ पे कोई क्वारंटीन होने की ज़रूरत नहीं है। नंबर 2 फ्रेंड्स, जिन्होंने सऊदी अरबिया में एक डोज़ ले ली है, अब वो छुट्टी चले गए हैं, उनको छुट्टी से दोबारा सऊदी अरबिया आना है, तो नियम के मुताबिक उनको 3 दिन का यहाँ पर क्वारंटीन होना पड़ेगा यहाँ पर आने के बाद। तो उनके लिए क्या क्या डॉक्यूमेंट होना चाहिए? वही टिकट होना चाहिए। नंबर 1, आप बेहतर है कि सऊदी अरबिया एयरलाइंस का डायरेक्ट टिकट लें और ये क्वारंटीन का पैकेज आपको वहीं इंडिया से ही बुक करना पड़ेगा टिकट के साथ ही, जिसमें क्वारंटीन पैकेज में वो लोग एयरपोर्ट से पिकअप करते हैं और यहाँ पर 2 PCR test होता है और 3 दिन का खाना होता है। ठीक है, तो ये नहीं है कि आप सिर्फ टिकट लेकर के चले आए उसके बाद में यहाँ पर क्वारंटीन पैकेज बुक होगा, नहीं। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको एयरपोर्ट से वापस कर दिया जाएगा। आपका टिकट और क्वारंटीन पैकेज दोनों आपको इंडिया से ही बुक करना होगा।
और सेहती से आप वो कोरोना का सर्टिफिकेट डाउनलोड कर लें अपने पास में। उसके बाद में इंडिया में जो PCR test कराएंगे वो उसका कलर कॉपी होना चाहिए। बस यही डॉक्यूमेंट है। नंबर 3 में वो हमारे भाई जो सऊदी अरबिया में न्यू वीज़ा पे आ रहे हैं, या वो लोग जिन्होंने सऊदी अरबिया में कोई कोरोना की वैक्सीन नहीं ली थी, अब वो छुट्टी चले गए थे, अब वो दोबारा आना चाहते हैं, तो उनके लिए क्या है कि वो इंडिया में जो उन्होंने कोविशील्ड की वैक्सीन ली थी उसको आप मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ पर अपलोड कर लें। अपलोड करने के बाद आपका जब एक्सेप्ट हो जाएगा तब आप तवक्कलना चालू कर सकते हैं। तवक्कलना चालू करने के लिए अगर आपके पास सऊदी अरबिया का नंबर नहीं है तो किसी जानने वाले से आप कोई भी नया नंबर ले करके उस पर वेरिफिकेशन, अफसर के द्वारा वेरिफिकेशन होता है, अफसर के द्वारा वेरिफिकेशन करा करके वो नंबर जब आप तवक्कलना के लिए इंडिया में यूज़ करेंगे तो उस पर एक OTP आएगा। जो भाई यहाँ सऊदी अरबिया में आपका जानने वाला रहता है OTP आपको बता देगा, तो आपका तवक्कलना स्टेटस इम्यून दिखाने लगेगा। तो ये है कि आप जो इंडिया में दोनों डोज का सर्टिफिकेट है उसकी कलर कापी लें, PCR test की कलर कापी अपने साथ रख लें। उसके बाद में टिकट आपका होगा, उसके बाद आप सऊदी अरबिया के लिए डायरेक्ट सफ़र कर पाएंगे। और यहाँ का 5 दिन का क्वारंटीन उनको होगा, जिन्होंने कोई भी डोज नहीं ली थी सऊदी अरबिया में, या जो लोग नए वीज़े पे सऊदी अरबिया में आ रहे हैं उनको 5 दिन का क्वारंटीन पैकेज बुक करना पड़ेगा, जो कि सऊदी अरबिया एयरलाइंस के साथ ही टिकट जब आप बुक करवाएंगे उसके साथ ही ये पैकेज बुक करना होता है। ध्यान रहे कि पैकेज इंडिया में ही उसके टिकट के साथ ही बुक करवा लें, बेहतर होगा, वरना आपके लिए परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। नंबर 4 में फ्रेंड, जो हमारे भाई बैतुल्लाह के लिए उम्रा के लिए आना चाहते हैं, अगर वो इंडिया में कोविशील्ड की वैक्सीन ली है तो वो डायरेक्ट सऊदी अरबिया का सफ़र कर पाएंगे, उनको यहाँ पे कोई क्वारंटीन होने की ज़रूरत नहीं है। वो यहाँ पर आएंगे और अल्हम्दुलिल्लाह उम्रा करें, उम्रा करके उसके बाद में आप दोबारा इंडिया चले जाएं। लेकिन अगर वो इंडिया में आपने कोविशील्ड की अगर कोवैक्सीन की अगर वैक्सीनेशन कराई है तो आपको यहाँ पर 3 दिन का क्वारंटीन होना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स, आज की यह वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी, और हाँ, अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें ताकि हर किसी का फ़ायदा हो सके इसके ज़रिए। और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मैं इसी तरह की यूज़फुल वीडियोज़ को अपने चैनल पर डालता रहूं और हम सभी को इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। Thank you.